नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की सुरुआत सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर नवर्स पर जिले भर में सुरक्षा के रहेंगे पुखता इंतिजाम दियारा छेत्र में धारा 144 लागू उर्दंगियों पर रहेगी पुलिस की पैनी नजर नातनगर इलाके में चला सगन छापे मारी अभ्यान स्वान दस्ता की टीम ने सेक्ड़ों लिटर अवैद सराप किया बरामद तीन गिरफतार संपत्ती विवात को लेकर नवगच्या में दो वर्षिया मासूम की हत्यार जांच में जुटी पुलिस अनाज नहीं मिलने से वोक्ताओं की बड़ी परिसानी डीलर पर लगाया मनमानी कारोग और भागलपूर पुलिस को मिली बड़ी सफलता तीन सातिर अपरादी गिरफतार देशी कट्टा और गोली बरामद अब समचार विस्तार से नववर्ष को लेकर जिले भर में सुरक्षा की मुकमल व्यवस्था की गई है भागलपूर एससपी आसिस भारती के निर्देश पर सभी भीड़वाडवाले स्थानों पर सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था की गई है नए साल का मजा किरकिराना हो जाए इसको लेकर एससपी आसिस भारती स्वेम मोनेटरिंग कर रहे हैं पुलिस परसासन की ओर से वीधी विवस्था एवं यातायात की चाक चौवन विवस्था की गई है एससपी ने का कि नववर्स को लेकर पुलिस परसासन अलट है साथ ही हुरदंग मचाने वालों पर सक्त कारवाई की जाएगी नववर्स के सुवसर पर सभी भागलपुर्ट के जो लोग हैं उनको मैं अपने तरफ से हादिक शुपकामनाय देता हूँ आशा करता हूँ कि यह जो नववर्स है यह आपके जीवन में खुशियां और आपके सभी जो आकांचाये हैं उपूर्ण हो नववर्स पर भागलपुर्ट पूलिस के दौरा विशेश सुरक्षा विवस्था की इंदजाम किये गये हैं ऐसे सभी स्थल जहां पर भीरभार होने की संभावना है वहां पर विशेश पूलिस पदादी कारी और बलकि प्रत्रुर्टी की गई है HDO ने का कि एक जनरी को दियारा च्छेतर में नीजी नाव के परिचालन पर परतिभंद लगा दिया गया है HDO ने सभी वीडियो और CEO को धारा 144 का सकती सा अनुपालन सुनिस्चित कराने का निर्देश दिया है नौव वर्ष के सभी भावर कुर्वासियों को धेल सारी शुक कामना है नए साल सुरक्षा के लिए महतपूर्ण हो सबसे पहले आपकी सुरक्षा और पुरेश शेहर की सुरक्षा ज़रोवी है इस मद्दे नजर नौव वर्ष के उसर पे हम लोगों ने सुरक्षा के पुखता इंतिजमात किये है सभी जगरों पे जो महतपूर्ण स्थान है वहाँ पे मनस्ट्रेट और फोर्स की बहाली की गई है इसके अलावा नदी छित्र में अनिवंधित नावों के परिचावन पे रूख लगाई गई है इस हेतु धारा 144 निर्गत की गई है और नावों के परिचावन पे पुण रूख से रूख रहेगी अब सबसे नुरूद है कि आप भी नदी में नव वर्ष मानने है तो अनिवंधित नावों को प्यूग ना करें आपकी सुरुख शा सबसे महुत पूर्ण है और नौ वर्ष जैसा मैंने पहले ही कहा सुरक्षा के लिए आपकी सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी होगी और आप सुरक्षित रहें यह हमारी कामला है एक बार फिर आप लोगो नौ वर्स के देर साधिक शुब कामला है नौ वर्स के लिए सभी सहरवासियों को आपके चैनल के माध्यम से मेरी ओर से हारदिक बधाई सुब कामना और जहां तक सुरक्षा व्यवस्ता का सवाल है पुर्व की भाति इस साल भी जो मुख के परेटक अस्तल है जैसे सैंडिस कंपाउंड हुआ इस तरह के जो बड़े स पुर्व की भाति इस बार भी पर्यात मात्रा में पुलिस बलतेनात किया गया है हम सारे लोग सक्रिय रहेंगे घस्ती करते रहेंगे और आसा है कि सब कुछ बढ़िया से लिए कि पूरु संध्या पर अवएद सराब कारोवारियों के खिलाब पुलिस ने अभ्यान चलाया इस दौरान पुलिस ने ललमटिया थाना च्छेत्र के पासी टोला इलाके में च्हापे मारी की छापे मारी कि दौलान पुलिस महिला समय दो वेक्ती को मौके से गिरपतार कर लिया साथ ही सैक्डो लिटर अर्ध निर्वित देशी सराब बरामत किया है दरसल ललमटिया पुलिस को अवध रूप से सराब बनाने एवं बेचे जाने की गुप्त सूचना मिली थी जिसके बाद थाना अध्यक्षों परकास के नेत्रित में डॉग स्कॉर्ट की टीम ने पासी टोला इलाके में सघन छाप इमारी अभियान चलाया जिसमें जमीन के अंदर गाल कर रखे गए सराब के साथ सराब बनाने के उपकरन को बरामत किया गया है चाप इमारी की टीम में सेसनाग सिंग, रशन देपासवान, संकर कुमार, श्वान दस्ता के भूशन पासवान, बलराम कुमार सहित कई पुलिस जवान मवजूद थे पुलिस जिला नवगच्या के थाना भीपूर में मंगलवार की सुभध दो वर्स या माशूं की गला दवा कर चाचा और दादी ने हत्या कर दी गटना को लेकर मिरतक बच्चे की माने बतलाया कि दो वर्स पुर्व पती मुहम्मद मुन्ना की मिरती हो गई जिसके बाद से ही वो अपने बच्चे के साथ ससुराल में रह रही थी उन्होंने कहा कि जमीन में हिस्सा देने की मांग को लेकर कई बार उसके देवर मुहम्मद तौहीद और सास मुम्ताज बेगम ने मारपीट कर घर से भगाने का प्रियास किया मंगलवार की सुभा बच्चे को खेलाने के बहाने ले जाकर उसकी गला दवा कर हत्या कर दी वहीं घटना की सूचना मिलते ही मृतक मासूं के नाना अपनी बेटी के घर पहुँचे जिसके बाद पूरे घटना की जानकारी भुईपूर पुलीस को दी वहीं पुलीस बच्चे के सब को कबजे में लेकर जाच में जूट गई है इलक में जोतना दाउन दहचता सब देती थे हैं लड़का पैती साजार रुपा दिये थे एक भर सोना दिये थे सर पती है पती गुजर गये हैं सर पती गुजर गये हैं क्या नाम था पती का महमाद मुन्ना कब हुग गुजर हैं 2017 में दो साल हो गया सर पाउश मसीन से अनाज दिये जाने की बेवस्था के बाद वोक्ताओं और डीलरों की परिसानी बढ़ गई है एक तरफ डीलर्स एसोसियेशन ने 803 मांग को लेकर एक जन्री से और निस्चित कालीन हर्ताल पर जाने की चेतावनी दी है तो वहीं दूसरी तरफ अनाज नहीं मिलने से जन्वितरन परनाली के उभोक्ता परिशान है मंगलवार को वाट संक्या पंदर के जबबार चक में राश्टन लेने पहुंचे वोक्ता डीलरों परकास सा की दुकान पर हंगामा करने लगे वोक्ताओं ने कहा कि डीलर की मनवानी के कारण उनका नाम और आधार पॉस मशीन से लिंक नहीं हो पा रहा है कई वोक्ताओं ने बताया कि एक माँ पहले ही डीलरों परकास को आधार काट की फोटो कॉपी उपलब्द करा दी गई थी लेकिन डीलर ने कोई ध्यान नहीं दिया बिलरों परकास ने कहा कि पॉस मशीन से आधार लिंक नहीं होने के कारण समस्या उत्पन हो रही है और हमको रासन नहीं मिल रहा है चार दिन से दम तौर तौर कर रहे हैं वह पर जबाक आधार काट बहुत नहीं जूटा है जो निटल रहा है वही का धरी का नाम लिख रहा है समान दे रहे हैं पर हमारे बाद नमस 15 की जनता जो है बहुत परशान है यतने भी डिलारे सब एक जूट हो गए है यह लोग असम्मील करके जब यहां से महला जाती है तो यह लोग बोलता है तुम जहां जाना जाओ एमो को पैसा खिलाते हैं, SDO को पैसा खिलाते हैं और सपनानिस्पेट्रों को पैसा खिलाते हैं इस टेप का बैवारा इंको बोलता है जहां तुम जा सकती है ओ महला जब रोती है मगर इलोको आनाज नहीं दिया जा रहा है सब ने जमा किया अधार काड़, मगर अधार काड़ जमा करने के बाद इन्होंने इंट्री नहीं कराया, जान बुच करके, और इंट्री काड़ी दा ऐसी समस्किया नहीं हो, पुत्पन होती है। सब्सक्राण कारी दी, सब्सक्राण कारी ने कहा कि जीरो माईल और तिलकामान जी थाना च्छेतर में पिछले दिनों, रागीरों के साथ लूट पार्ट मामले में सातीर अपरादी, सुर्खीकल निवासी, मनीस कुमार, उर्फ मनिया को गिरफतार कर लिया गया है। इसी कट टाइवं कार्टूस के साथ गिरफतार कर लिया गया है। पूर्व का कई सारे मामलों में ये शामिल रहा है जिसमें से हत्या लूट और लूट पार्ट और रंगदारी की घटनाएं शामिल है तो उसको कल गुप सुचना के अधार पर गिरफतार किया गया है बरारी थाने चेतर से इसके द्वारा अपने अने सहीयोगियों के साथ मिल करके लगतार अपरादी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा था उस चेतर में लोगों से रंगदारी की मांगी जाती थी वक्त हो चलाएं छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद देश का आंगल वर्ष है अंक्रेजी वर्ष में कैलेंडर येर बदलने वाला है सभी परिवारों में खुशिया आए सभी जो अपना काम कर रहे हैं उसको इसी लगण के साथ अगले वर्ष भी बढ़ाएं सभी के घर में संपन्नता आए और भगवान से प्रात्ना करूंगा कि आप इसी प्रकार देश के नवनिर्माण में अपना योगदान देते रहें बहुत बहुत शुक्त काम सभी देशवासियों को नव वर्ष के हार्दिक्ष्यों कामना देता हूं आप प्रगति के पत पर अग्रसर हों साथ ही मैं अपील करता हूं कि सड़क दुरुगट्टा में घायलों को चरूर मदद करें और खुद गती सीमा को नियंत्रित रखें हेलमेट पाने सीट वेल ल इसे ज्यान रखें ताकि बच्चे बिमार नहीं महानगर राष्टे जंता दर भागलपूर के ओर से समस्त देश वासियों को और खास करके वाड नमबर 14 की जंता को मैं नौ वर्ष की बहुत-बहुत सुब कामना देता हूं और भागलपूर के लिए मैं भागलपूर के पर भागलपूर जिला वासियों के साथ समस्त देश वासियों को नौ वर्ष 2020 की धेर सारी हार्दिक सुब कामनाय देता हूं साथी साथ मैं इस्वर से प्राथना करता हूं कि हमारा देश नए वर्ष में एकता और भायचारे की भावना के साथ आगे बढ़ें अपस में सौहार्द की भावना का विकास हो हूं मैं नवर्ष को अफसर पर सभी को भार्दिक शुप कामने देता हूं और आने वाले 2020 बहुती मंगल में हो शुखद हो सभी स्वस्त रहें खुश रहें और संपन्ले रहें मैं नवर्ष के सुब अफसर पर भागलपूर समेत हिंदुस्तान के सभी अवाम को मैं नए से अलकी मुवरक बात देना चाहता हूं और खास करके हमारे जो इस्ट्रुएंट है मैं उनसे अपील करता हूं कि वह पढ़ाई पे बढ़िए से फोकस करें और पढ़ाई के साथ आप जो लोग खेल से इंटेस्टेट है वह खेल पर भी फोकस करें ताकि हमारे भागलपूर का नाम आर हमारे मुल्क का नाम आप र पर घिज नहीं करें और जहां पर पिकनी का मनावें महां पर दंगी भी ने फलावें पलाश्टिक का इस्तिमाल भी नहीं करें जहां गंडा नजर आवे वह साफ करके अपने साथ घर ले आवे और दश्ट भी निवे नवस के स्वव अश्वर पर मैं उत्तम हार्दिक बधाई देता हूं और मेरा ये कहना है कि आप सभी युगा खुद साक्षर बने डिजिटल यूग में अपने आपका पदार्पन करें और साथ ही आसपास जितने लोग हैं उनका पदार्पन भी डिजिटल यूग में करा करके हमारे देश को श्रस्त बनाने में ए अपने सफाई का ख्याल रखे इधर उदर गंदगी ना फैलाएं और स्वक्ष रखे यही अपीर करता है अडवांस ट्रॉमाइंड माक्रो सजरी सेंटर की तरफ से पुरे देश वासियों और सहर वासियों को नपर्स की सुबकाम नाएं नए बर्स में हमारा एकदायत बनत की ओर से आप सभी देश वासियों को नव वर्स की हार्दिक सुबकामनाएं देता हूं हमारे देश्टुएंट माहिए लजीज बेंजन का अनान उठाइए कुछ डिस्काउंट भी दोंगा नए बर्स पतर मैं सत्रुगन परसाथ सिन्धा मुख्या ग्राम पंचायत अंडि सुबकामना करता हूं मैं सभी देशबासियों एवं भतोडिया पंचायत की जनता को नव वर्स का धेर सारा सुबकामना देता हूं और आशा करते हैं कि आने वाले नव वर्स में सभी उन्नती करे यही मेरा कामना है मैं मुअमद स्भागलपूर में विश्वस्तर ये पढ़ाई की सुविदा पहली बार G.D. Going का पब्लिक स्कोल, CBSC कॉरिकोलम, नरसरी से 7 तक की पढ़ाई सेंट्रलाइस्ट एर कंडिशन कैंपस, AC बस विच जीपियस औन सीसी टीवी चाहे आवासिय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सर्वांगिन विकास के लिए पढ़ाई के साथ-साथ योग, खेल, कला और ये लाइबरेरी भी हमारा पता है जीडी गोईंग का पब्लिक स्कॉल जीचो बिसनपूर भागलपूर, कॉंटेक्ट नमबर 7672800010, अन्मिशन इस गोईंग आन कैंसर से डरे नहीं, कैंसर से संघर्ष करें और सहस रखें, सही समय और सही जगा पर इलाज करवाने से आप इस संघर्ष में हमेशा आगे रहेंगे और इस संघर्ष में आपके साथ है भारत विख्यात होस्पीटल समू नारायना हेल्थ ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें 9199446571 यादरे 9199446571 नारायना हेल्थ शांदार बैंकवेट हॉल में भेब शादी का अनन्द लीजिए अब अपने शहर भागलपूर में शहर के हिर्द्य अस्थल किलकामाजी चौप पर इस्थित मान्यवर बैंकवेट हॉल अब आपकी सेवा में सदैव तत परी 23 हज़ार वर्फिट में फैला मान्यवर बैंकवेट हर तरह की आधूनिक सा सजजा एवं सेंटरली एर कंडिसन के साथ शादी, रिशेप्शन, पार्टी एवं अनेक आयजनों में चार चांद लगाने को तैयार शांदार वेन्यू एवं लाजबाब गेश्थ हाउस बिहार जहरकंट का इकलोता एस्मार्ट बैंकवेट हॉल आपके शहर भागलपूर में अब आपके लिए मान्यवर बैंकवेट हॉल खुसियां बातनी अपनों के साथ ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते हैं अगली खवर की ओर भागलपूर के सेंडिस मैदान में मंगलवार को समवेत संस्था की ओर से नाटक मंचन किया गया इस दोरान कलाकारों ने मटबाटो इंसान को और अविलासा की मिर्तियू नाटक की जीवन्त प्रस्तुती दी दोनों नाटकों का निर्दे सन समवेत के अविनास तिवारी ने किया इस मौगे पर विक्रम, वर्सा, उदय, शत्यम, साक्षी, दिब्यमनी, चेतन्य समेत, कई रंग कर्मी मौजूद थे यहाँ पर एकटे हुए हैं बद दो पक्षों के बीच जम कर मार फिट भी घटना में दोनो पक्षों के चार लोग घाया लोगे जिसे इलाज के लिए पुलिस ने मायगंज अस्पताल में भरती करवाया है गटना को लेकर बताया जा रहा है कि एक पक्ष के परसादी ताती अपने दुकान पर वैठा था तभी इसी दौरान सागर ताती दुकान पर पहुँच कर उधार समान देने की मांग करने लगा वहीं परसादी ताती ने उधार समान देने से इंकार कर दिया जिसके बाद सागर ताती ने गाली गलोच करते वे अपने सहयोगियों के साथ दुकांदार परसादी ताती पर इट पत्थर से हमला कर दिया वहीं परसादी ताती को बचाने पहुंचे पुत्र संतोस ताती और बेटी नेहा को भी दवंगों ने पिटाई कर गंभीर रूप से जखमी कर दिया वहीं साग्चक पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों की गिरफतारी के लिए छापी मारी कर रही है इसाग्चक पुलिस ने बताया कि सागर ताती का परादी की तिहास रहा है और कुछ दिन पुरु भी उसने परसादी ताती के साथ मार्पीट की थी पहुत मारा है होस्पिटल हम लोग जा रहे हैं सर हम टेंपू लिके जा रहे था सर दोनों बाप बेटा मामीर ख़डा था सर बोला कि मादा चो टेंपू में से लिका जुट्टों के बलने लगा तो परसादी नाती बाप बेटा था सर न्रसी को लेकर लोगों का प्रोस थमने का नाम नहीं ले रहा है मंगलवार को सनूला के कमाल पूर हाट से एनरसी और C.A. के खिलाफ विसाल रैली निकाली गई जिसमें काफी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया इस दोरान रैली में सामिल लोगों ने हाथों में स्लोगन लिखी तक्तियां लेकर केंद्र सरकार से नए कानून को वापस लेने की मांग की रैली कमालपूर हाट से निकल कर सांती पुर्ण परदर्सन करते वे सनहुला अंचल कारियाले पहुचा जहां CEO विकास कुमार कर्ण को मांगों से संबन दित ग्यापन सौपा रैली का नेतरित संबिदान बचाओ देज बचाओ के बैनर तेले किया गया इस मौगे पर सुभानन्द मुकेश, मुहम्मद रब्बानी, मुखिया परतिनी दियनुच कुमार ज्जा, मुखिया मुहम्मद मंजर आलम, सहित काफी संख्या में लोग मौजूद थे देखे, एक प्रिटिशन जो है, सुप्रिम कोट में दाखिल हो गया है, और जिसकी सुनवाई 22 जन्वरी से सुरू होगी देखे, आपको बताते हैं, 1976 में भी इस तरह के आर्टिकल थे, जहाँ पर उन्होंने ये खंसत को अधिकार दे दिया था कि इस तरह का कोई भी बदलाव नहीं कर सकता, उस आर्टिकल को लेकर के सब लोग सुप्रिम कोट गए और उसको अखारिज किया, इसी तरह का ये जो काला कानून है, इसके लिए हमनों सुप्रिम कोट जा रहे हैं, और सभी लोग उसको लेके, आप सुप्रिम कोट पर कि आज देश में दुसकर्म की बड़ती घटनाओं एवं गरीब पर हो रहे अत्याचार को लेकर सरकार के विरोध में जुलूस निकाला जाएगा, वही नगर अध्यक्ष विके यादेब ने कहा कि भाजपास सरकार आम जनता के अधिकारों को चीनने में लगी है, उन्होंन थी हमारे जनिदिकार पार्टी के राष्ट्य अधिक्स पपू यादब जी का, जो कि दस तारीक को बाका के अंदर नर्सी और सी ये के बिरोध में बिरोध पर दर्शन होना है, उसके लिए इस जन सबा को रखा गया था, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, कि ये जो सरकार और ये गरीब डलित मुस्लिम और आदीबासी के बिरोधी हैं देंगे जिस बोटर आईडी काड़ और जिस पेन काड़ अधार काड़ से अमबोड दिया हैं आज वो हमको कह रहे हैं वो मान यह नहीं है अब हमको बताईएगा और अंत में चलते चलते एक नहीं डालते हैं है एड्लाइन्स पर नव वर्स पर जिले भर में सुरक्षा के रहेंगे पुखता इंतिजाम दियारा छेतर में धारा 144 लागू उर्दंगियों पर रहेगी पुलिस की पैनी नजर नातनगर इलाके में चला सगन छापे मारी अभ्यान स्वान दस्ता की टीम ने सेक्ड़ों लिटर अवैद सराप किया बरामद तीन गिरफतार संपत्ती विवाद को लेकर नवगचिया में दो वर्सिया मासूम की हत्यार जांच में जुटिप पुलिस अनाज नहीं मिलने से वोक्ताओं की बड़ी परिसानी डीलर पर लगाया मनमानी कारोग और भागलपुर पुलिस को मिली बड़ी सफलता तीन सातीर प्रादी गिरफतार देशी कट्टा और गोली बरामद फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही नमस्कार झाल